Hi, this is Ankit Tiwari और आप देख रहे हैं मेरा YouTube channel motivation for all.
Friends, आज का ये वीडियो RRB ALLAHABAD के जो टेक्नीशियन के स्टूडेंट्स हैं उनके लिए, स्पेशली टेक्नीशियन वालों को बहुत ज़्यादा मेरे से नाराज़गी थी कि मैं उनके लिए बिल्कुल भी डाटा लेके नहीं आता हूँ या लाने की कोशिश तक नहीं करता हूँ। हालांकि मैंने इसके बारे में काफ़ी कुछ लास्ट वीडियो में बोला था, एक वीडियो मैंने टेक्नीशियन के रिगार्डिंग लास्ट अपलोड किया था, ये दूसरा वीडियो होने जा रहा है। तो चलिए थोड़ा बहुत देखेंगे कि क्या एग्जैक्ट है, लेकिन इसमें मैं आपको पहले बता देना चाहता हूँ कि इसमें एग्जैक्ट जो डेट होता है वो मेंशन नहीं है, तो ये कब का डाटा है, ये रिसेंट है या कुछ पुराना है, इसके बारे में बता पाना थोड़ा सा पॉसिबल नहीं है। तो इसका एक ही तरीका है, काफ़ी मैंने सोचा कि क्या हो सकता है, तो जो मेरे को समझ में आता है वो तरीका ये है कि आप इस डाटा को देखने के बाद एक आरटीआई रिप्लाई, मैं जिस डिवीज़न का एनसीआर के जिस डिवीज़न का डाटा आपको बताऊंगा उस डिवीज़न में लगा सकते हैं और लगा के ये पूछ सकते हैं कि इस डिपार्टमेंट और इस कैटेगरी में कितने नंबर ऑफ स्टूडेंट्स को लिया गया है और उसमें से कितने स्टूडेंट्स ज्वाइन किए हैं और कितने नहीं किए हैं। वो आरटीआई के माध्यम से आपको पता चल जाएगा और उसको इस डाटा से मैच करके देख सकते हैं कि ये अपडेटेड है या नहीं है। अगर ये अपडेटेड डाटा होगा और जो डिमांड उनके उन्होंने ली होगी, जो वैकेंसीज उन्होंने ली होंगी, उससे अगर ये ज़्यादा है तो आपके लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदा होने जा रहा है और काफ़ी अच्छी खबर हो जाएगी आपके लिए। लेकिन ये आप आरटीआई लगाएंगे उसके बाद ही कंफर्म हो पाएगा कि ये एक्चुअली अभी एट प्रेजेंट की सीटें हैं या ये पुरानी हैं, क्योंकि उस पर डेट मेंशन ना होने के कारण मैं वो नहीं बता पाऊंगा। तो चलिए एनसीआर में हम देखेंगे, AGRA DIVISION के बारे में देखेंगे। AGRA DIVISION में जो जिस टेक्नीशियन की कैटेगरी का डाटा है वो मैं आपको पूरा दिखाऊंगा और उसमें गेजेटेड और नॉन गेजेटेड पूरा उस डिपार्टमेंट का ही दिया गया है कि कितने अभी सैंक्शन है और कितने मैन ऑन रोल हैं इस टाइम पे और कितने नहीं हैं, कितनी वैकेंसीज अवेलेबल है, वो सारा का सारा COMPLETE INFORMATION प्रोवाइड किया गया है। तो चलिए एक बार देखते हैं और उसके बाद बाकी सारी चीज़ों पर बात करेंगे। तो ये देखिए आपका MECHANICAL कैरिज एंड वैगन, ये आपका C and W, mechanical C and W जो है ये इस ब्रांच का मैं डाटा लेके आया हूँ और इसमें देखेंगे कि जो आपका कैडर का पोजीशन है वो क्या है। और सबसे पहले तो देखते हैं, थोड़ा सा मैं इसको बड़ा कर देता हूँ तो आप देखोगे कैडर पोजीशन, इसमें गेजेटेड जो MECHANICAL जो गेजेटेड ऑफिसर्स होते हैं उसमें आपका senior DME, DME, ADME, ADME, ये आपका अलग अलग कैटेगरीज हैं। और इसमें टोटल देखिए सैंक्शन एक एक सीटें हैं सभी के लिए सैंक्शन, और इसमें से सिर्फ एक ही पोजीशन है जो कि डीएमई है आपका, ये सेकंड वाला जो कि वैकेंट है, बाकी सब पे तो हैं। ये जो आपका डीएमई है यही सिर्फ वैकेंट है, बाकी सब पे हैं ऑलरेडी। ये देखिए आप man on roll zero vacancy एक। तो ये तो आपका गेजेटेड का है, लेकिन हमें इससे कुछ लेना देना है नहीं, हम टेक्नीशियन के बारे में बात कर रहे हैं तो नॉन गेजेटेड में हम देखेंगे। तो चलिए नॉन गेजेटेड की बात करते हैं। इसको थोड़ा सा छोटा कर देता हूँ ताकि आपको पूरा सही से ये स्क्रीन पे आ सके। तो देखिए नॉन गैजेटेड में आप देखोगे तो C N W three, C N W category three की अगर बात करें तो जो AGRA DIVISION में सी एन डब्ल्यू का जो सैंक्शन है वो आपका है 533 सीटें सैंक्शन है, मतलब 533 को ये रख सकते हैं। और इसमें देखा जाए तो हैं कितने अभी इनके पास मैन ऑन रोल, तो ये 354 मतलब तीन सौ चौवन है। और वैकेंसीज कितनी अवेलेबल है तो आपकी 179 वैकेंसीज इनके पास अवेलेबल है। ऐसी सी एन डब्ल्यू फोर्थ कैटेगरी में देखेंगे सी एन डब्ल्यू फोर, तो उसमें सैंक्शन आप देखोगे तो 209 सैंक्शन है और मैन ऑन रोल एक सौ इक्यावन है। ये देखिए आप नीचे बिल्कुल दिया हुआ है, ये आपका 209 सैंक्शन है और मैन ऑन रोल एक सौ इक्यावन है। ये देखोगे आप यहाँ पे एक सौ इक्यावन मैन ऑन रोल है। और वैकेंसीज कितनी अवेलेबल है आपकी, तो अंठावन वैकेंसीज आपकी अवेलेबल है, ये यहाँ पे साफ साफ दिख रहा है। तो ये इसका ये दोनों का डाटा आप एक बार दोबारा से देख लो, पाँच सौ तैंतीस, पाँच सौ तैंतीस में तीन सौ चौवन है और 179 आपकी जो है ये वैकेंसीज अवेलेबल है यहाँ पे 179। इसी तरह से जो आप दूसरा देख रहे थे उसमें आपका 209 सैंक्शन है, एक सौ इक्यावन है और अंठावन वैकेंसी है। टोटल वैकेंसी की बात करें तो 238 वैकेंसी टोटल यहाँ पे अवेलेबल है। अब ये कब का डाटा है इसके बारे में क्योंकि डेट मेंशन नहीं है, इससे पहले जितना भी मैं डाटा लेके आ रहा था उसमें अपडेटेड डेट बाकायदा उस पर मेंशन था, इसमें नहीं है, इसलिए इसको लेके थोड़ा सा मेरे मन में डाउट है। तो उसका सजेशन मैंने आप लोगों को बताया है। एक ही उपाय है कि आप AGRA DIVISION में आर टी आई रिप्लाई, एक आर टी आई लगाएंगे और उसमें यही क्वेश्चन पूछेंगे कि MECHANICAL कैरेज एंड वैगन में इस, इस कैटेगरी में कैरेज एंड वैगन थ्री में कितने स्टूडेंट्स आपको अलॉट हुए, कितने स्टूडेंट्स आपको मिले हैं, उसमें से कितने स्टूडेंट्स ज्वाइन किए, कितने नहीं किए, ये डाटा। सेकंड, आप कैरेज एंड वैगन में फोर्थ वाले में पूछेंगे कि कितने स्टूडेंट्स आपको मिले हैं और कितने स्टूडेंट्स ज्वाइन किए, कितने नहीं किए। तो ये जैसे ही आरटीआई रिप्लाई आएगा ये पता चल जाएगा कि ये अपडेटेड है या नहीं है। बाकी मेरे को डाटा मिला, मैं आप लोगों तक लेके आया। आगे जैसे भी और कैटेगरीज का डाटा जैसे जैसे मेरे पास आता जाएगा मैं आप लोगों को अपडेट करता जाऊँगा। तो ये पूरा क-, पूरा कंप्लीट वीडियो था आरआरबी टेक्नीशियन NCR ZONE का इलाहाबाद डिवीजन के लिए, सॉरी माफ़ कीजिए AGRA DIVISION के लिए। आगे जैसे भी इलाहाबाद, झांसी या फिर अदर जो आरआरबीज हैं उनका जैसे ही मेरे पास डाटा आता जाएगा मैं धीरे-धीरे सबका वीडियो बनाता जाऊंगा। बहुत बहुत धन्यवाद।